अज हम शूटिंग स्टार से एक विश मांगेंगी तो बच्चों क्या आप सब जानते हैं आज रात हम देखने वाले हैं स्टार शार इसका मतलब पनीर और दही मिलेगा लेकिन मुझे तो मीठा और खट्टा पसंद है वो कोई डेरी प्रड़क्त नहीं है वो स्टार शार है आज रात हमें बहुत से शूटिंग स्टार दिखाई देंगे क्या ये सच है कि शूटिंग स्टार को देखकर विश मांगने से वो पूरी होती है हां मैंने सुना तो है पर ये बहुत मुश्किल है क्योंकि हमें शूटिंग स्टार देखते ही अपनी विश को तीन बार रिपीट करना होता है जो आसान नहीं है तो बच्चों तुम अपनी विश मांगने की कोशिश करोगे अच्छा बताओ तुम लोग क्या-क्या विश मांगोंगे पहले से सूच कर रखेंगे तो असानी हो जाएगी सहीं कहां मैं तो एक्शन का मीन से मिलने की विश मांगूंगा मुझे मोईपी की स्टिकर्स चाहिए मैं भी यही मांगूंगा मैं तो मता करा था अपनी विश में अच्छा सा पत्थर मांगूंगा शुटिंग स्टार दिखने पर हमें अपनी विश को तीन बार मंगना होगा तो इसलिए हमें बहुत जल्दी जल्दी बोलना होगा मुझे एक्शन कामीन से मिलना है, मुझे एक्शन कामीन से मिलना है, मुझे एक्शन कामीन से मैं भी कोशेच करता हूँ मुझे इंगलिश लेवल फॉर में बाउड मुझे अच्छा पत्थर चाहिए मुझे अच्छा पत्थर चाहिए ऐसे नहीं यह तरह तुम विश्माग ही नहीं पाऊँगे ठीक है मैं अपनी वेश चोटी कर देता हूँ पथर, पथर, पथर एक्षिन कमीन से मिले है, एक्षिन कमीन से मिले है, एक्षिन कमीन से मिले है क्या हुआ शिंचैन अरे अरे ये तुम क्या कर रहे हो शिंचैन मैं शूटिंग स्टार देखना चाहता हूँ हाँ हाँ सही का मैंने भी इसके बारे में टीवी पर देखा है मगर बेटा गार्डन में अपना विश्थर मत बिछाओ प्लीज मॉम बिछानी दो ना मैं गार्डन में अराम से लेट कर शूटिंग स्टार से अपनी विश्थ मागना चाहता हूँ अरे हाँ पहले मैं भी अक्सा रात में आसमान देखती थी बहुत ही अच्छा लगता था क्या आपने शूटिंग स्टार से कभी कोई विश्थ मागी थी हाँ मागी थी मैं क्लास में अच्छे माच से पास हो जाओ और हाँ इस बार मुझे मेरे बर्टे पर बहुत अच्छे अच्छे गिप्स मिले समझके लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपकी कोई विश्थ पूरी हुई होगी चुप रहो मैं तीन बार बोल नहीं पाई समझे ठीक है तो देखने शिंचेन आज मैं लग्की ड्रॉ के लिए विश्थ मांगूगी अरे वै यतन कमाल होगे मगर तुम गार्डन में विश्थ नहीं लगाओगे ये जगा शूर्टिंग स्टार देखने के लिए सही है तो हम उसे यहीं से देखेंगे क्यों शिंचेन यहां से देखने ठीक रहेगा ना इतनी उचाइसे आपके विश्थ जरूर पूरी होगी बेकार की बाते बंद करो रात को बहुत ठंड हो जाती तो इस स्लीपिंग बैग ठीक रहेगा पर तुम लोग क्या करोगे तुम्हारे लिए तु स्लीपिंग बैग है ही नहीं हम इसके काम चला लेंगे मुझे पता था शिंचेन तुम ऐसे ही कुछ कहोगे तो ठीक है अब खाने पीने के लिए कुछ गर्म गर्म बनाते हैं तो शिंचेन हाँ बिलकल अब रात में जागना है तो दिन में सो लेते हैं हाँ हाँ तो रात को जागने के लिए सो जाए ठीक है ये नीन की नहीं आ रही है मुझे नीन नहीं आ रही है अरे ये तो बहुत ज़दी सो गए हेलो बोलिये हेलो कुझा मैं मैं भी सोना चाहता थाता की राटको जागा शुटिंग स्टर दिख सकूँ लेकि मुझे नीन नहीं आ रही तुम क्या कर रही हो कुझा मैं मैं सो रहा था और तुमने मुझे जगा दिया मैं शिंचान बो रहा हूँ कजामा तुम सो रहे थे क्या हाँ शिंचान कजामा एक बार बताओ शुटिंग स्टर हमसे मिलने कब आएंगे रात बें क्यों कि हम अन्धेरे में शुटिंग सास को देख सकते हैं मैं घर आ गया अरे कहा हो अरे यहां क्या कर रहे हो तुम लोग तुम्हें ठंड लग जाएगी दैड में आ गया तुम नहीं मैं आ आ हूँ आपका स्वागत है है हैरी हम लोग शुटिंग स्टार्श दीख रहे हैं तुम लोग तो सो रहे थे शुटिंग स्टार ठीक है इस विष मांगना चाहता हूं दिखाये दो शुटिंग स्टार जल्दी दिखाई दो न ऐशन कामीन से ये तो बहुत जल्दी में है मैं जल्दी विश मांगूंगा और मैं भी आया जब हम इंतजार करते हैं वो नहीं गिरता सही खाहा अरे तुम लोगों को तो ये भी नहीं पता कि विश मांगी कैसे जाती है अच्छा आप बताईए विश कैसे मांगनी चाहिए चलिए डैड मांग के दिखाएए ठीक है मुझे अपने कमने का डारेक्टर बनना मांगली आप डैड़ेक्टर बनने की विश मांग रहे हैं आपको तो कोई बड़ी पुजिशन की विश मांगनी चाहिए क्यों हैरी मैंने सुना है शूटिंग स्टार हर विश पूरी करते हैं पता है मुझे अच्छा आपने कमने का प्राइज बनना अच्छा बताओ कर तुमने कोई विश मांगी नहीं और मैं अभी कुछ नहीं मांग पाया शूटिंग स्टार्स बहुत जल्दी में थे कभी के पास मांगने के लिए विश्थी पर ये लोग मांगनी पाया अच्छा है इतने कम टाइम में तीन बर बोलना बहुत ही मुश्किल काम है मुझे नहीं लगता कि कोई बोल भी पाया होगा